हेलो फ्रेंड, आज हम बनाने वाले हैं chips की एकदम newrecipe, जो कि ना ही सुखाना है ना ही उबालना है, एकदम पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। इतनी क्रिस्पी कि पूछिए मत, मुँह में बनाते ही पानी आ जाता है। ये मसाला chips की रेसिपी बहुत ही बनाना इजी है, बहुत ही सिंपल तरीके से बनकर भी तैयार हो जाते हैं। क्या होता है, भाग दौड़ की दुनिया में आजकल यहाँ उबालना कहीं सुखाना पूरा दिन लग जाता है, पर पाँच मिनट के अंदर इस तरीके से जब chips खाना बन जाए तो क्या मज़ा। तो चलते हैं अपनी रेसिपी के। तो उससे पहले आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइकन को प्रेस कीजिएगा। अब यहाँ पर हमने आलू लिए हैं, chips होना आलू लिए हैं, जिससे कि अच्छी परत हल्के से उतल उदल जाए बक्कल, उस तरीके से हमें आलू लेने हैं। आलू को अच्छे से छील लिया, छीलने के बाद पानी में डाल के अच्छे से वॉश कर लिया। अब यहाँ पे हमें थोड़ा सा पानी लेना है और chips काटने वाली मशीन लेनी है, चाहे तो और भी हो उसको भी ले सककर बना सकते हैं। इस तरीके से chips हम जब पानी में डाल देंगे तो क्या होगा, chips हमारी बिल्कुल काली नहीं पड़ेगी, ये इसकी खासियत है। इस तरीके से हमारी सारी chips तैयार कर लेनी है। आलू चाहे अपने हिसाब से भी ले सकते हैं, देख सकते हैं chips हमारी सारी बनकर तैयार हो चुकी है। अब पानी में पड़ने के कारण क्या होता है, कितना गंदा पानी इसका निकला है, पानी का स्ट्रक्चर सब बाहर निकल जाए। दो, दो से तीन बार अच्छे से इनको हमें वॉश कर लेना है, जिससे कि इसके आलू का स्ट्रक्चर है वो बिल्कुल भी निकल जाए। अब यहाँ पर हमने क्या किया, भगोने में एक लीटर पानी लिया है। अच्छे से गर्म होने के बाद हमें इन आलू में अगल बाउल में रखकर आराम से डाल देना, जिससे कि हमारी chips सारी पानी में डूब जाएं अच्छे से। और मात्र दो मिनट के लिए इनको हमें ढककर रख देना है। उसके बाद अलग हमें निकाल देना है, जिससे कि इसका कच्चापन हल्का सा निकल जाए। और एक होल वाली थाली में इसको निकाल कर अलग रख लेना है, जिससे कि बहुत सुखाना हमें बिल्कुल भी नहीं है। और एक सूती कपड़ा हो या कॉटन हो उस पर डालकर अच्छे से इनको हमें पोंछ देना है, जिससे कि इसका पानी जो है बिल्कुल ना रहे, नहीं तो क्या होगा, तेल में डालेंगे तो ये चटपटाने लगेंगी। अच्छे से इनको हमें पोंछ देना है, जैसे हमने पोंछा है, पोंछ कर अब आलू हमारे तैयार हो चुके हैं। एक प्लेट में हमने इनको रख लिया है। आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया पोंछ कर हमारे आलू तैयार हो चुके हैं। अब यहाँ पर हमने पेन लिया, सरसों का तेल लिया है। अच्छे से गर्म होने के बाद हमें chips को डालकर अच्छे से फ्राई कर लेना है। तेल हमें जब डालेंगे तो बिल्कुल हाई फ्लेम होगा, उसके बाद थोड़ा सा लो करना है, बहुत ही लो नहीं करना है, मीडियम साइज़ का हमें लो करना है। उसके बाद देख सकते हैं गोल्डन होने तक इनको अच्छे से उलट पुलट कर हमें क्रिस्पी कर लेना है। देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया बनाने में ईजी और बहुत ही सिंपल तरीके से बन जाती है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अब यहाँ पर हमें स्वाद अनुसार नमक लिया है और मैगी मसाला लिया है, थोड़ा सा कुटा हुआ लाल मिर्च लिया है, थोड़ा सा ऐसे तीखापन, जैसा तीखापन पसंद हो वैसा डाल सकते हैं। अच्छे से इनको मिक्स कर लेते हैं, सारे मसाले मिलाकर मज़ा ही आ जाता है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। देख सकते हैं हमारी मसाला chips बनकर तैयार हो चुकी है। और इसको चाहे तो चाय यानी कॉफ़ी या ऐसे ही खा सकते हैं, बहुत ही छोटी छोटी भूख लगे तो इसको बनाकर खा
और जब पूरी फैमिली के साथ इसको एंजॉय करें तो उसका मज़ा कुछ बहुत ही बढ़िया आता है। देखते हैं बहुत ही क्रिस्पी और मज़ेदार वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।